अब बात जिस खबर की हम कर रहे हैं उसका शीर्षक हमने रखा है भैंस का किडनैप। दरअसल दो दिन पहले शाजापुर की समीक्षा बैठक के दौरान मंत्री इंदर सिंह परमार ने मुख्यमंत्री से शिकायत की थी, इस इलाके में भैंस चोरी एक बड़ी समस्या बन चुकी है और पुलिस इसमें कुछ भी नहीं कर पा रही है। दरअसल चंबल का नाम सुनते ही जहन में उतर जाती है डाकुओं की खतरनाक तस्वीर। कभी ये इलाका सैकड़ों कुख्यात डाकुओं के लिए बदनाम रहा करता था। वक्त बदला, तस्वीर बदली, लेकिन अब चंबल फिर बदनामी के साए में है। इस इलाके में नए तरह के डकैत अपना शिकंजा कसने लगे हैं। हालिया दिनों में चंबल अंचल से बड़े पैमाने पर मवेशियों की चोरी हो रही है और इसी पर हम लाए हैं हमारी एक खास पेशकश, भैंस का किडनैप।
चंबल में लौट आए हैं फिर से डाकू। अपने मवेशियों को रखना संभाल के। दुधारू मवेशी हो या कोई पालतू पशु, सब हैं चंबल के चोरों के निशाने पर। मवेशी चोरी के मामले में एमपी अव्वल है। इसमें भी GwaliorChambal अंचल में इन चोरों का आतंक बढ़ता जा रहा है। हालात ये हैं कि गांव वाले अपने दुधारू पशुओं की सुरक्षा को लेकर डर के साय में रहने को मजबूर हैं। अगर आंकड़ों की बात करें तो 60 दिनों में एमपी में मवेशी चोरी की 100 से ज्यादा वारदातें हुई हैं। इनमें अकेले GwaliorChambal अंचल से ही 20 मवेशी चोरी हुए हैं। बीते 6 महीने में इसी इलाके से 100 से ज्यादा मवेशी चोरी किए गए। चोरों के निशाने पर सबसे ज्यादा दुधारू गाय और भैंसें होती हैं। इलाके में सबसे ज्यादा मवेशी चोरी की वारदातें मुरैना, भिंड, ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया, गुना, श्योपुर और अशोकनगर जिले में हुई हैं।
के लिए तो बहुत खतरा रहता है और यह चोर आते हैं तो पूरी पूरा जगना पत्तो है और अपन स्वच्छता रखना पड़ती है, तार उड़ाना पड़ता है।
जिन लोगों के मवेशी चोरी हो गए हैं उन्हें पुलिस से कुछ खास मदद नहीं मिल पाती। शिकायत करने पर पुलिस उल्टा मालिक से पशु की पहचान और हुलिया पूछने लगती है। अब ऐसे सवालों का सामना बेचारे ग्रामीण कैसे करें? मौजूदा दौर में दुधारू पशुओं की कीमत लाखों में पहुंच चुकी है। चोर इन मवेशियों को दूसरे जिलों में या फिर पड़ोसी राज्यों उत्तर प्रदेश और राजस्थान के जिलों में बेच देते हैं। ग्रामीणों के लिए अपने पशुओं को बचाना बड़ी चुनौती बन चुका है। उनकी कमाई का जरिया भी मवेशियों से मिलने वाला दूध ही है।
मवेशी अगर चोर में बिल्कुल वहाँ रहे नहीं तो चोर ले आते हैं। अगर बाउंड्री है उस पर नहीं सो रहे, बाउंड्री पूर के ले आते हैं, ताला डाले तो भी चोरी हो जाती है।
तो ये क्या गिरोह रहते हैं बड़े?
हाँ, गिरोह है, कोई सुनवाई नहीं होती प्रशासन में।
हाँ।
अगर प्रशासन में जाओ रिपोर्ट करो, क्या प्रूफ है, आपकी भैंस कैसी थी, क्या है, उसका फोटो है, कहते सींग थे, सींगन ने काट देते हैं, पूंछें काट देते हैं, बढ़िया उनका नक्शा ही बंद देते हैं।
ग्रामीणों की इन शिकायतों को पुलिस कोई तवज्जो नहीं देती। उनके मुताबिक इस इलाके में ऐसी घटनाएं बहुत कम हैं और पशु चोरों के संगठित गिरोह होने की बात से पुलिस साफ इनकार करती है।
ये पशु चोरी के मामले कम ज़्यादा होते रहते हैं, विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में। और ये जो आ, अपना गाय भैंस की चोरी होती रहती है, आ, इसमें आ, कई बार ऐसा हुआ है कि चोरी गई है, फिर हमारे जो प्रार्थी है वो भी कई बार इसमें बहुत एक्टिव होकर पुलिस को सूचनाएं देता है और पुलिस ने रिकवर भी की हैं। अभी ये जो प्रॉब्लम है कोई इतना इसने ऐसा रूप नहीं लिया है कि कोई बहुत बड़ी हमारे लिए समस्या हो।
ग्वालियर चंबल इलाके में गिरोह सिर्फ मवेशी चोरी का ही नहीं बल्कि मांडवाली कराने वालों का भी है। ऐसी खबरें हैं कि चोरी गए पशु वापस हासिल करने के लिए कुछ लोग मीडिएटर का काम करते हैं। इसके एवज में वो मोटा पैसा भी मांगते हैं। फिलहाल मवेशी चोरी का यह धंधा जमकर फल फूल रहा है। रातों रात मवेशी चोरी हो रहे हैं और पुलिस सिर्फ हाथ मलती रह जाती है। प्रहलाद सेन, बंसल न्यूज, ग्वालियर।
चलिए अब इस पैकेज को देखने के बाद और आंकड़ों के जरिए आप समझ चुके होंगे कि पिछले छह महीनों में, आठ महीनों में कितनी संख्या में पशुओं की चोरी हुई है। हम रुख करेंगे हमारे सहयोगी प्रहलाद सेन का, ग्वालियर से हमारे साथ लाइव जुड़ रहे हैं। प्रहलाद, हमने अभी अपने दर्शकों को भी बताया और इतना तो समझ आ रहा है कि अब डाकुओं ने, चोरों ने भैंस चोरी करने का या पशुओं को जो दुधारू गाय है उन्हें चोरी करने का एक व्यवसाय बना लिया है, लेकिन सवाल यही कि आखिर इस पर लगाम लगाने के लिए पुलिस क्या कर रही है?
देखिए, बिल्कुल आपने ठीक कहा कि एक तरीके से ये पेशा है, क्योंकि इसमें मोटी रकम वो कमाते हैं। अगर देखें जो पशुधन है उसकी जो कीमत है वर्तमान में वो एक लाख रुपए तक है और यही वजह है कि जब पशु चोरी हो जाता है और उसके बाद जब वो उसे मार्केट में बेचते हैं तो मोटी रकम वसूल लेते हैं। लेकिन ग्रामीणों में जिस तरीके से डर है कि वो रात में सो नहीं पाते, अपने मवेशियों की रखवाली करते हैं, जब उन्हें किसी काम से गांव से बाहर जाना पड़ता है उस दौरान बहुत ज़्यादा खतरा उनके मवेशियों पर बढ़ जाता है। ऐसे में जो चोर गिरोह है, मवेशी चोर गिरोह, वो उनके जानवरों पर नज़र रखता है और मौका पाकर उन्हें चोरी जैसी वारदातों को अंजाम दे देता है। अकेले ग्वालियर चंबल अंचल में अगर बात करें तो 60 दिन में दो दर्जन से अधिक पशु चोरी के मामले सामने आए हैं। पिछले रिकॉर्ड की अगर हम बात करें तो ये जो आंकड़ा है वो सैकड़ों में होगा। तो इस तरह से जब पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया और हिसाब किताब लगाया तो ये सामने आया कि पशु चोरी के मामले में ग्वालियर चंबल अव्वल है। यहाँ चूंकि उत्तर प्रदेश और राजस्थान से ग्वालियर चंबल अंचल के कुछ जिलों की सीमा लगती है, तो ऐसे में जो मवेशी चोर हैं जब पशु चुराते हैं तो रातों रात वो उत्तर प्रदेश या फिर राजस्थान की सीमा में प्रवेश कर जाते हैं, तो इस वजह से भी पुलिस को उनको पकड़ने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। हालांकि अभी तक पुलिस ने कोई ऐसा एक्शन प्लान भी नहीं बनाया है जिससे मवेशी चोरी की वारदातों को रोका जा सके। दीपक,
लेकिन प्रहलाद, एक सवाल ये भी खड़ा होता है कि आखिर जब ग्रामीण शिकायत करने के लिए पुलिस के पास पहुंचते हैं, जिनके मवेशी दुधारू गाय चोरी हो जाती है, उनकी भी ठीक से सुनवाई नहीं होती है, ऐसा क्यों?
बिल्कुल ये बात भी आपने ठीक कही, जिस तरीके से ग्रामीण बता रहे थे कि अब जो मवेशी होते हैं उनकी पहचान संभवतः एक जैसी होती है, तो जब मवेशी चोरी हो जाते हैं तो पुलिस उनसे तमाम सवाल करती है कि मवेशी का रंग कैसा था, और लेकिन चोर इतने चालाक होते हैं कि कभी सींग तोड़ देते हैं, कभी पूंछ को काट देते हैं।
जी। मैं मैं रोकना चाहूंगा प्रहलाद आपको, आप बने रहे हमारे साथ इस खबर पर बातचीत करने के लिए। फिलहाल हमारे साथ किशोर सिंह भदौरिया जी फोन लाइन पर जुड़ गए हैं, रिटायर्ड डीएसपी हैं। आ, सर, आपसे समझना चाहेंगे कि जिस तरह से बीते छह महीनों में एकाएक वारदातें बढ़ी हैं, एक तरह से अब बदमाशों ने एक नया व्यवसाय बना लिया है दुधारू गाय और खासतौर पर पशुओं को चोरी करने का, और उसके बाद वो बेचकर मोटी रकम कमा रहे हैं। पुलिस के पास आखिर इसको रोकने के लिए क्या एक्शन प्लान होना चाहिए?
हाँ नमस्ते जी।
जी।
असल में क्या है कि विशेष करके भिंड मुरैना क्षेत्र जो है काफी जंगली और बिहड़ी क्षेत्र है।
हम्म।
उस प्रारंभ से भी यहाँ पे मवेशी पशुओं के लिए, पशुपालन के लिए पर्याप्त सुविधाएं थी, इसलिए पशु अधिक मात्रा में पाले जाते थे और इसीलिए कहा भी जाता था कि भिंड मुरैना में घी दूध की नदियां बहती हैं।
हम्म।
तो जहाँ अधिक पशु रहते हैं तो स्वाभाविक है कि उनकी चोरी भी होती है।
हम्म।
और ऐसा नहीं है कि पुलिस उन पर कोई एक्शन नहीं लेती है। पुलिस के पास जो भी रिपोर्ट होती है उसमें प्रावधान है कि बीस दिन तक तो उसकी आवारगी डाली जाती है कि आवारा हो गया है।
जी।
वो बीस दिन बाद कानूनन थाना प्रभारी को उसमें एफआईआर हर हालत में लेख करना ही पड़ती है।
हम्म।
चूंकि अपराध बहुत ज्यादा गंभीर नहीं होता है, सिर्फ तीन सौ उन्यासी साधारण पशु चोरी का अपराध होता है, तो अपराधी पंजीबद्ध होते हैं।
हम्म। जी।
और ज्यादा अपराध घटित होने का मुख्य कारण क्या है कि पशुओं का यहाँ पालन अधिक होता है इस क्षेत्र में।
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने, लेकिन कहीं ना कहीं एक पुलिस के लिए भी एक एक्शन प्लान बनाने की इस पूरे मसले पर ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया आपका किशोर सिंह भदौरिया जी हमारे साथ जुड़े, रिटायर्ड डीएसपी हैं, और प्रहलाद आपका भी बहुत शुक्रिया। लेकिन देखिए, एकाएक बीते छः महीनों के जो आंकड़े सामने आए हैं वो आंकड़े यही सवाल खड़े कर रहे हैं कि आखिर एक नया व्यवसाय तो इन बदमाशों ने बना लिया है, पशुधन को चुरा रहे हैं, यानी दुधारू जो गाय है, भैंस है, उन्हें चुरा रहे हैं। पुलिस को इस पर एक ज़रूर एक्शन प्लान बनाने की ज़रूरत है ताकि इस तरह की वारदातों को होने से रोका जा सके।